नमस्कार दोस्तों, ऐसा कि आप सभी को पता होगा कि पूरे मध्य प्रदेश में प्रथम चरण में ही मतदान हो चुका है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में दो ध्रुवीय राजनीति में तीसरा विकल्प बनने के प्रयासों में जुटी बहुजन समाज पार्टी इस बार के विधानसभा चुनावों में दो दर्जन से अधिक सीटों पर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों का ही खेल बिगाड़ती दिख रही है। समाजवादी पार्टी सहित इंडिया गठबंधन के कुछ घटक दलों में भी अपनी छाप छोड़ने की घबराहट सी दिख रही है। तो वहीं आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी इस बार प्रदेश के ग्वालियर, चंबल और उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे विंध्य और बुंदेलखंड के क्षेत्रों में बहुजन समाज पार्टी काफ़ी ज़्यादा मज़बूत दिख रही है। यहाँ पर बीएसपी कांग्रेस हो या भाजपा दोनों का ही खेल बिगाड़ सकती है और बीएसपी के प्रत्याशी यहाँ पर जीत दर्ज कर सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें मुरैना सीट की तो मुरैना सीट से बीजेपी के रघुराज सिंह कसाना थे, कांग्रेस के दिनेश गुर्जर तो वहीं बहुजन समाज पार्टी के राकेश सिंह मैदान में उतारे गए थे। मुरैना सीट पर बीएसपी जीत सकती है। इसके अलावा मुरैना की दिमनी विधानसभा सीट, जहाँ पर बीजेपी ने केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को मैदान में उतारा था, कांग्रेस से रविंद्र सिंह तोमर और वहीं कांग्रेस से बीएसपी में शामिल हुए बलवीर सिंह डंडोतिया को बीएसपी ने मैदान में उतारा था। यहाँ पर भी बीएसपी दिमनी विधानसभा सीट पर जीत दर्ज कर सकती है। वहीं अगर हम सुमावली विधानसभा सीट की बात करें तो यहाँ पर एंदल सिंह कसाना को बीजेपी ने उतारा, कांग्रेस को अजब सिंह कुशवाहा और वहीं बीएसपी ने बीएसपी ने कुलदीप सिकरवार को मैदान में उतारा था। यहाँ पर भी बहुजन समाज पार्टी जीत सकती है। इसके अलावा ग्वालियर ग्रामीण सीट से भी बीएसपी जीत सकती है, जहाँ पर बीजेपी के भरत सिंह कुशवाहा, कांग्रेस के साहब सिंह गुर्जर और बीएसपी के सुरेश सिंह बघेल मैदान में उतारे गए थे। ग्वालियर पूर्व सीट पर भी बहुजन समाज पार्टी जीत सकती है। इसके अलावा डबरा सीट, जो कि यहाँ पर बीजेपी कद्दावर नेता हैं इमरती देवी को मैदान में उतारा था, कांग्रेस ने सुरेश राजे को मैदान में उतारा था और बीएसपी ने सत्य प्रकाशी परसेंडिया को मैदान में उतारा था। इसके अलावा अगर हम भिंड ज़िले की बात करें तो यहाँ पर बीजेपी ने नरेंद्र सिंह कुशवाहा, कांग्रेस ने चौधरी राकेश सिंह और बीएसपी ने संजीव कुशवाहा को मैदान में उतारा था। लहार सीट पर बहुजन समाज पार्टी का दबदबा है। श्योपुर ज़िले की बात करें, श्योपुर ज़िले की जो श्योपुर जिल विधानसभा सीट है, यहाँ पर भी बीएसपी के बिहारी सोलंकी जीत दर्ज कर सकते हैं। शिवपुरी ज़िले की अगर पोहरी विधानसभा सीट की बात करें तो यहाँ पर बीएसपी के जो प्रत्याशी हैं वो यहाँ से जीत दर्ज कर सकते हैं। लगातार आपको बता दें कि इन दस सीटों में से सात सीटों पर वर्तमान में कांग्रेस के विधायक हैं और दो सीटों पर बीजेपी और एक एक सीट पर बीएसपी विधायक है। इन दस सीटों में से चार सीटों पर कांग्रेस से बागी होकर बीएसपी से लड़ने वाले चुनावी मैदान में हैं। इन दस सीटों में से तो ग्वालियर चंबल की इन दस सीटों पर बहुजन समाज पार्टी अच्छी जीत दर्ज कर सकती है। इसके अलावा प्रदेश के कई विधानसभा सीटें ऐसी हैं जहाँ बीएसपी जीत सकती है। आपकी क्या राय है? कमेंट करें। धन्यवाद।